गुड मॉर्निंग क्लास, आप सभी लोगों को sp Pandey का नमस्कार। मैं the study by Manikant sir के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की जो हमारी वीडियो है CSAT में एक ट्रेंडिंग टॉपिक है नंबर सिस्टम में remainder theorem, जिसको हम लोग शेषफल प्रमेय के नाम से जानते हैं। लगातार अगर आप एनालिसिस करें पिछले तीन चार सालों का, तो इस वाले पैटर्न पर हमेशा ही सवाल पूछे जाते रहे हैं। तीन चार कैटेगरी के सवाल बेसिकली इसमें बनते रहे हैं। उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट टाइप का सवाल है वो कुछ इस टाइप के सवाल आपसे पूछा जाता है, जो बेसिकली टाइप मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ में कि मैक्सिमम जो सवाल हमारे पास पूछे जा रहे हैं वो कुछ इस पैटर्न के कि a raise to the power x divided by p, ऐसा क्वेश्चन बन जाता है और आपसे पूछा जाता है बताइए इस कंडीशन में जो बनने वाला रिमाइंडर होगा वो रिमाइंडर क्या होगा। इस कंडीशन में जो आपको रिमाइंडर मिलेगा या शेषफल मिलेगा वो शेषफल क्या होगा, इसी बात को लेकर के साहब आपको चर्चा करनी है। अब आप देख रहे होंगे कि हमने ऑलरेडी एक चीज़ और लिख रहा है इसमें, totient rule. अब ये जो बात मैंने लिख रखी है totient rule, कभी भी अगर a raise to the power x divided by p type के सवाल मुझे दिखेंगे तो इस पैटर्न को सॉल्व करने के लिए अगर हम totient rule सीख गए और हमने totient rule लगाना शुरू कर दिया, बहुत आसानी से बहुत कम टाइम पीरियड में 40-45 सेकंड, मैक्सिमम 40-45 सेकंड टाइम दे करके इस पैटर्न के जितने सवाल बनते हैं उनका बहुत कायदे से एनालिसिस कर सकते हैं और उनके आंसर तक पहुंच सकते हैं। लेकिन आपको पेशेंस बना करके हमारे साथ जुड़े रहना होगा इस पूरी वीडियो में। थोड़ी देर तक आपको ये फील हो सकता है कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, रिमाइंडर कैसे निकाला जा रहा है, लेकिन after a certain time period थोड़ा सा आप वेट करेंगे और आपको लगने लगेगा जिन सवालों को हम लोग बेसिक से सॉल्व करते थे और हमें एक अच्छा खासा टाइमिंग लग जाता था, आज उन सवालों को मिनिमाइज करने में हमें बहुत कम वक्त लग रहा है। तो मैं आपको totient rule आज सिखाने वाला हूँ remainder theorem के अंदर, और इस पर प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए उनके साथ एक लिंक देने वाला हूँ। लेकिन ये जो remainder theorem शेषफल दिख रहा है, आखिरकार ये है क्या, एक छोटी सी झलक आपको बेसिक का दे देता हूं और उसके बाद में फिर धीरे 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 हम सवालों पर आने का प्रयास करेंगे। मैं आपसे ये कह रहा था, let us suppose एक नंबर ऐसे सात लिख दिया मैंने और इस सेवन को मैंने दो से डिवाइड किया, ये तीन बार डिवीजन होता है, छः बार जाएगा, और सात में से छः को जब आप माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, एक। सर ये जो एक बच रहा है ना, इसी एक को हम लोग क्या कहते हैं, इसी एक को हम लोग कहते हैं शेषफल, या इसका नाम होता है सर रिमाइंडर। शेषफल या इसको हम लोग बोलते हैं रिमाइंडर, शेषफल या इसे हम लोग रिमाइंडर बोलते हैं। अच्छा, अब आप मुझे एक छोटी सी बात बताइए, इसी रिमाइंडर के कैलकुलेशन को लेकर के ही सारी की सारी बात मुझे आपके साथ में करनी है कि कभी भी अगर शेषफल निकालना हो, रिमाइंडर निकालना हो, तो रिमाइंडर आखिरकार हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं। एक और छोटी सी बात मैं आपको बता देता हूं, कभी भी अगर ऐसी सिचुएशन हमारे सामने बने, जैसे लेट अस सपोज ये फाइव है, इस फाइव को आपको थ्री से डिवाइड करना है, तो यहाँ पर दो रिमाइंडर टेक्निकली हम लोग सॉल्व करेंगे। टेक्निकली यहाँ पर दो रिमाइंडर हम लोग सॉल्व करेंगे। टेक्निकली यहाँ पर दो टाइप के रिमाइंडर बनेंगे। एक आपका होगा पॉजिटिव रिमाइंडर, एक होगा आपका पॉजिटिव रिमाइंडर, और जो दूसरा आपका बनेगा ये दूसरा वाला होगा आपका negative remainder. Positive remainder and negative remainder. Positive remainder के लिए क्या करिए, तीन के टेबल का नंबर पढ़िए और एक ऐसा नंबर पढ़िए जिसकी वैल्यू पांच से जस्ट नीचे हो। तो आप बोलेंगे थ्री वन जा थ्री, तीन एक तीन, तीन दो नाई छः, थ्री टू जा सिक्स, छः ज़्यादा हो गया। इसका मतलब हम एक बार टेबल पढ़ेंगे, थ्री वन जा थ्री, और ये पाँच कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, तो सर यहाँ पर जो पॉजिटिव रिमाइंडर मिलेगा वो प्लस टू होगा। अब जब आप बात करेंगे नेगेटिव रिमाइंडर की, तो तीन के टेबल का नंबर पढ़िए जो पाँच को जस्ट क्रॉस कर जाए, तो आप बोलेंगे थ्री टू जा सर सिक्स होता है, और सिक्स की वैल्यू फाइव से एक ज़्यादा है, और एक ज़्यादा होने की वजह से रिमाइंडर यहाँ पर जो बचेगा वो माइनस वन होगा। लेकिन याद रखिएगा टेक्निकली आप प्लस टू या माइनस वन यूज कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा फाइनल आंसर होगा ना साहब, जो मेरा फाइनल आंसर होगा वो हमेशा पॉजिटिव होगा। जो मेरा फाइनल आंसर बन रहा होगा वो फाइनल आंसर हमेशा आपका क्या रहा होगा, तो आप बोलेंगे सर फाइनल आंसर हमें, हमेशा हमारा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। आज बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाने का मेरा ऑब्जेक्टिव है नहीं, आज हम पावर वाले रिमाइंडरों को डील करना आपको सिखाएंगे, लेकिन उससे पहले ये छोटी सी बात बता दिए। एक छोटा सा रिमार्केबल पॉइंट आप और अपने दिमाग में रखिएगा कि रिमाइंडर कैलकुलेट करते समय आपका प्रयास होगा पहुंचना या तो प्लस वन पर या तो माइनस वन पर। किसी तरीके से अगर आप प्लस माइनस वन तक पहुंच गए, आपका ऑब्जेक्टिव होगा किसी तरीके से कैलकुलेशन करते अगर आप प्लस वन या माइनस वन तक पहुंच गए तो उस सवाल को डील कर पाना आपके लिए कंपैरेटिवली बहुत आसान हो जाएगा। चलिए अब जिस टाइप की मैं शुरुआत कर रहा हूं उसके बारे में पहले बेसिक चर्चा करूंगा और उसके बाद मैं टॉसिएंट मेथड के बारे में डिस्कशन करना शुरू करूंगा। लेकिन आइए समझते हैं पहले क्वेश्चन का क्या नेचर है और उसे हमें कैसे सॉल्व करना है। जैसे लेट अस सपोज मैंने आपसे एक छोटी सी बात कही, मैंने आपसे कहा कि सर एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, क्वेश्चन आपका ये है, let us suppose four raise to the power two hundred, four raise to the power two hundred divided by five, four raise to the power two hundred divided by five, और मैं आपसे कहता हूं कि यहां पर आप कैलकुलेट रिमाइंडर, Let us suppose यहां पर मैं आपसे कह रहा हूं कैलकुलेट और रिमाइंडर या शेषफल निकालिए कि यहां पर जो आपका शेषफल बचेगा वो शेषफल क्या होगा। What will be remainder under this condition, या इस स्थिति में जो शेषफल आपका बन रहा होगा वो शेषफल क्या होगा। आप क्या करेंगे सोल्यूशन में, सोल्यूशन में आपको क्या करना है, नॉर्मल एक छोटा सा काम आप ऐसे करेंगे कि सर मैं इसको ऐसे लिख दिया, ये है आपका four raise to the power two hundred divided by how much, तो आप बोलेंगे सर फाइव है। ठीक है, अब एक छोटा सा काम करिएगा, सबसे पहले आप इस वाले फ्रैक्शन को सॉल्व करिएगा। फ्रैक्शन आपका क्या है दोस्त, तो आप बोलेंगे सर फ्रैक्शन है फोर अपॉन फाइव, चार बटे पाँच। तो सबसे पहले आप इस फोर को फाइव से डिवाइड करिए और देखिए जब आपने फोर को फाइव से डिवाइड किया तो क्या रिमाइंडर बचा। आप बोलेंगे सर दो पॉसिबिलिटी है, जब भी मैं इस फोर को फाइव से डिवाइड करूंगा तो जो पॉजिटिव रिमाइंडर आएगा वो पॉजिटिव रिमाइंडर आपका प्लस फोर होगा और जो नेगेटिव रिमाइंडर आएगा वो नेगेटिव रिमाइंडर क्या होगा, माइनस वन होगा। आप बोलेंगे ये बात कैसे बोल रहे हैं सर, पांच के टेबल का नंबर जीरो टाइम्स पढ़िए, फाइव जीरो जा जीरो कितना ज्यादा हो रहा है, तो आप बोलेंगे चार, इसलिए पॉजिटिव रिमाइंडर चार हो गया। और फाइव के टेबल का नंबर अगर मैं वन टाइम्स पढ़ रहा हूं तो फाइव वन जा फाइव, पांच की वैल्यू चार से एक ज्यादा ही, इसलिए नेगेटिव रिमाइंडर कितना हुआ, माइनस वन। मेरे को कौन सा रिमाइंडर यहाँ पर यूज करना होगा, आप बोलेंगे सर टेक्निकली पॉजिटिव का वन, नेगेटिव का वन, या कोई भी वैल्यू पॉजिटिव या नेगेटिव में करेक्ट होती है, हमारे लिए कैलकुलेशन आसान माइनस वन पर होगा। तो यहाँ पर <clears throat> मैंने सिंपल ऐसे यूज किया कि सर ये वैल्यू आ रही है माइनस वन, लेकिन माइनस वन की पावर में क्या आ रहा है टू हंड्रेड। अब आप एक छोटी सी बात जानते हैं कि माइनस वन के पावर में अगर इवन नंबर लिखा जाए, सम संख्या लिखी जाए, तो वैल्यू हमेशा क्या होती है, तो आप बोलेंगे प्लस वन होता है, और यही प्लस वन आपके सवाल का क्या हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर आंसर हो जाएगा। क्या मैंने बात बोला, मैं आपसे छोटी सी एक बात यह कहा कि सर ये माइनस वन है, माइनस वन के पावर में अगर ऑड नंबर लिख दिया जाए, ऑड नंबर का मतलब विषम संख्या, तो ये वैल्यू आती है आपकी माइनस वन। और सर अगर माइनस वन की पावर में एक इवन नंबर लिख दिया जाए, इवन नंबर, इवन नंबर का मतलब क्या होता है, सम संख्या, तो ये जो वैल्यू निकल करके आती है साहब, ये क्या निकल के आती है, तो आप बोलेंगे पॉजिटिव वन, <clears throat> ये वैल्यू आपकी प्लस एक निकल करके आ जाती है। तो यहाँ पर जो आपके सवाल का आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, प्लस वन। लेकिन मान लीजिए लेट अस सपोज हमारे सामने एक क्वेश्चन बना, एक क्वेश्चन अराइज हुआ और वो क्वेश्चन ऐसे अराइज हुआ, two raise to the power one zero one या two raise to the power hundred divided by one zero one, और आपसे कहा जाए कि फाइंड आउट रिमाइंडर।
आपसे यहाँ पर कहा जाए कि सर फाइंड आउट रिमाइंडर, शेषफल निकालिए कि जो शेषफल बनने वाला है वो शेषफल क्या होगा। मान लीजिए हमारे सामने एक ये समस्या आ गई और मुझे इसे सॉल्व करना है। तो जब आप कहेंगे कि सर इसको अगर मैं बेसिक से सॉल्व करने का प्रयास करूं तो 101 का जब आप टेबल पढ़ते हैं तो 101 के टेबल में 2 की पावर का कोई ऐसा नंबर नहीं मिल रहा है जहां पर जो गैप है आपको या तो पॉजिटिव 1 का मिले सर या तो किसका मिले, नेगेटिव 1 का। तो अब ऐसे सवालों को डील करने के लिए ही हमारे पास एक जो बेहतर मेथड निकल करके आता है, ऐसे सवालों को डील करने के लिए हम लोग यूज करते हैं totient rule. ऐसे सवालों को डील करने के लिए हम लोग यूज करते हैं totient rule. अब totient rule क्या होता है, आइए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग एक इंफॉर्मेशन लेते हैं और समझते हैं आखिरकार totient rule से सवालों को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो सबसे पहली बात आपको ये बता देता हूं, कैलकुलेशन फॉर टोशिएंट। सर अगर कभी आपको टोशिएंट निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे? अब जो मैं डिस्कस करने वाला हूं वो इस बात को लेकर के कि calculation for, calculation for totient. Totient अगर आपको कैलकुलेट करना है तो टोशिएंट का कैलकुलेशन आप किस आधार पे करेंगे, आइए इस बात को हम लोग समझने का कोशिश करते हैं। सबसे पहले जैसे मान लीजिए कोई आपसे कहता है कि साहब 2 का टोशिएंट निकालो, 2 का टोशिएंट निकालो, तो नॉर्मल एक काम करिएगा, ऐसे 2 लिख दीजिए और इसको लिखिए 1 माइनस वन अपॉन टू। आप बोलेंगे कि सर ये वैल्यू हो जाएगी आपकी, sir this can be written as 2 into one by two और 2 into one by two is equal to how much, आप बोलेंगे 1। अगर मैं आपसे बोलूं कि सर ये 3 का टोशिएंट निकालो क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर ये 3 है, इसको लिख दूंगा मैं 1 माइनस वन अपॉन थ्री, इसको हमने लिख दिया ऐसे 3 इंटू टू बाई थ्री, और जब आप 3 इंटू टू बाई थ्री लिखेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ गई, 2। मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि सर 5 का टोशिएंट निकालिए, तो आप बोलेंगे नॉर्मल एक काम करूंगा ऐसे 5 लिख दूंगा और इस वाली वैल्यू को लिखूंगा 1 माइनस वन अपॉन फाइव, ये वैल्यू हो जाएगी आपकी 5 इंटू फोर अपॉन फाइव और ये आपका कितने के इक्वल हो गया sir, this is equal to 4। मान लीजिए कोई आपसे कहता है कि सर 7 का टोशिएंट निकालिए, तो आप ऐसे बोलिए 7 इंटू वन माइनस वन अपॉन सेवन, इसे लिखा जा सकता है 7 इंटू सिक्स अपॉन सेवन।
Seven into six upon seven, this can be written as how much? Six. मैं थोड़ा सा एक चालाकी कर रहा हूं, आप देखिएगा यहां पर मैंने जितने नंबर्स लिखे हुए हैं ना सर, वो सारे के सारे नंबर कैसे हैं? प्राइम नंबर हैं, अभाज्य संख्या हैं। और आपने देखा दो अभाज्य संख्या है, तीन अभाज्य संख्या है, पांच अभाज्य संख्या है, सात अभाज्य संख्या है। अगर आपके पास कोई भी प्राइम नंबर है ना, उस प्राइम नंबर का अगर आपको टोशियंट निकालना है तो प्राइम नंबर का टोशियंट बस नंबर माइनस वन होता है। जो भी नंबर यहां पर लिखा गया आप उसमें से एक माइनस कर दीजिए, जो बच रहा होगा वही आपका क्या बनेगा, टोशियंट बनेगा। <clears throat> इसका मतलब एक छोटी सी बात लिख सकता हूं कि टोशियंट ऑफ प्राइम नंबर या अभाज्य संख्या का totient, totient of prime number या अभाज्य संख्या का जो टोशियंट होता है वो नॉर्मल आपका होता है नंबर माइनस वन। सर जो नंबर लिखा गया उसमें से एक माइनस कर दीजिए, जो नंबर लिखा गया उसमें से एक माइनस कर दीजिए, आपको टोशियंट मिल जाएगा। कई बार आपके दिमाग में ये आता है कि सर प्राइम नंबर की पहचान कैसे करूंगा। एक बड़ी छोटी सी बात बता दे रहा हूं, अगर कोई नंबर प्राइम नंबर होगा, मैं क्या कर रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा, if any number is a prime number, अगर कोई भी संख्या अभाज्य संख्या है तो वो इस फॉर्म में जरूर लिखी जाएगी six x plus minus one. मतलब क्या हुआ, छह से डिवाइड करने पर या तो रिमाइंडर आपको प्लस वन मिल रहा होगा साहब और या तो माइनस वन मिल रहा होगा। अगर कोई भी नंबर प्राइम नंबर होगा तो ये कंडीशन आपके लिए सौ प्रतिशत एग्जिस्ट कर रही होगी। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अगर कोई number six x plus minus one के फॉर्म में है तो प्राइम नंबर होगा, लेकिन अगर कोई नंबर प्राइम नंबर है तो six x plus minus one के फॉर्म में लिखी जाएगी, एक्सेप्ट टू, दो को छोड़ करके। ठीक है ना, क्योंकि two is less than six तो डिवीजन की बात वहां पर हम नहीं करते हैं, थ्री की बात नहीं करते हैं, फाइव से शुरुआत हो जाती है, जब आप फाइव को सिक्स से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर आपको माइनस वन मिल रहा होता है। ठीक है, एक बात मुझे यहाँ यह समझ में आ गई कि अगर कभी भी हमें किसी नंबर का टोशियंट निकालना हो और वो नंबर प्राइम नंबर हो तो टोशियंट कैलकुलेट करने के लिए नॉर्मल हम एक काम कर देते हैं, क्या, टोशियंट का कैलकुलेशन करने के लिए नंबर में से एक माइनस कर देते हैं। अब आप बोलेंगे कि सर <clears throat> एक बात बताओ, अगर कभी ऐसा हो जाए कि वो जो नंबर है ना वो नंबर प्राइम नंबर ना हो तो क्या उसका टोशियंट नहीं निकलेगा? निकलेगा। ठीक है, तो पहली कंडीशन डिस्कस हो गई। अब सेकंड कंडीशन पे आते हैं कि if number is composite number, यदि संख्या आपकी कैसी है, ये जो डिवाइजर है ना, डिवाइजर जो भाजक है, डिवाइजर जो है, जो भाजक है वो कैसा नंबर हो, तो आप बोलेंगे साहब ये कंपोजिट नंबर हो।
ये आपका कंपोजिट नंबर हो या इसे हम लोग क्या बोलेंगे, भाज्य संख्या। अगर ये भाज्य संख्या है तो इस कंडीशन में अगर आपको, अ, टॉसिएंट निकालना है तो टॉसिएंट का कैलकुलेशन कैसे करूं, इसी बात को लेकर के मैं फिर आपके साथ एक बार चर्चा करता हूं। लेट अस सपोज मेरे सामने एक नंबर है 24 और आपसे कहा जाता है कि कैलकुलेट टॉसिएंट ऑफ 24। मैं फिर आपको बता दूं, टॉसिएंट निकालने के लिए सवाल नहीं पूछेगा, totient rule का यूज किया जाता है remainder theorem के कैलकुलेशन में। Calculate, calculate totient for number 24, 24 का टॉसिएंट निकालिए। सबसे पहला काम क्या करिएगा पता है, ये जो चौबीस, 24 नंबर लिखा गया है इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दीजिए। तो जब आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो ये होगा 2 रेज टू the power 3 और into 3 raise to the power 1। आप एक बात दिमाग में रखिएगा, टॉसिएंट निकालते समय पावर का कोई भी यूज नहीं किया जाता है। हमने कैसा गुणनखंड कर दिया भाज्य, आप बोलेंगे सर ये कैसे कर रहे हो, नहीं समझ में आया, तो कोई बात नहीं भाई, ये 24 है, इस 24 को ऐसे लिख दीजिए और इसको डिवाइड करिए 2 से, 2 से डिवाइड करेंगे 12 बार जाएगा, फिर आप 2 से डिवाइड करेंगे 6 बार जाएगा, फिर आप इसका 2 से डिवीजन करेंगे तो 3 बार जाएगा, फिर आप इसको 3 से डिवाइड करेंगे साहब तो कितनी बार जाएगा, एक बार। तो 2 में 2 का मल्टीप्लिकेशन कितनी बार हुआ, 3 बार। <clears throat> मैंने लिख दिया 2 raise to the power 3। 3 में 3 का मल्टीप्लिकेशन कितनी बार हुआ है, एक बार, तो 3 रेज टू द पावर 1। ये वाली बात बन गई। अब अगर आपको कभी 24 का टॉसिएंट निकालना है तो इसका जो टॉसिएंट बनेगा इसके लिए नॉर्मल ऐसे दिमाग में रखिए 24 लिख दीजिए। सर जब आपको 2 का टॉसिएंट निकालना होगा तो ये क्या होगा, 1 माइनस वन अपॉन टू। अगर आपको 3 का टॉसिएंट निकालना है तो ये क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर ये होगा 1 माइनस वन अपॉन थ्री। इसका मतलब अगर इसके टॉसिएंट का कैलकुलेशन करेंगे 24 इंटू सर ये हो जाएगा आपका वन बाई टू और इंटू कितना, तो आप बोलेंगे टू बाई थ्री। ये 2 और 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। इसका मतलब इसका जो टॉसिएंट आ रहा है वो टॉसिएंट आपको कितना मिल रहा है, 8। बोलो भाई बात क्लियर हुई क्या? आप बोलेंगे हाँ। ऐसे कोई भी संख्या है अगर वो कंपोजिट नंबर है, कंपोजिट नंबर का मतलब क्या होता है, कंपोजिट नंबर का मतलब होता है सर भाज्य संख्या। अगर कोई भी संख्या भाज्य संख्या है और आपको टॉसिएंट निकालना है तो आप टॉसिएंट निकाल सकते हैं। <clears throat> अब आप कहेंगे कि सर बात तो totient rule को यूज करके रिमाइंडर के कैलकुलेशन की चल रही थी, अब चर्चा को वहां लेकर के चलिए। तो ये वाली स्लाइड डेडिकेटेड थी, किस बात को लेकर के डेडिकेटेड थी, आप स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। आ, सर ये वाली स्लाइड सिर्फ और सिर्फ एक बात को लेकर के डेडिकेटेड थी और वो बात थी आपकी क्या, कि सर टॉसिएंट कभी भी कैलकुलेट करना हो तो दो टाइप के नंबर बनेंगे, या तो प्राइम बनेगा या तो कंपोजिट। अगर अभाज्य संख्या होगी तो एक माइनस कर दीजिए, और अगर कंपोजिट नंबर है तो उसके टॉसिएंट को कैलकुलेट करने का अप्रोच मैंने आपको बता दिया। अब आइए थोड़ा सा वापस होते हैं और देखते हैं कि ये जो हमारा क्वेश्चन है, आखिरकार अगर इसका, अगर इसका मेरे को रिमाइंडर निकालना है तो मैं रिमाइंडर कैसे निकालूंगा। यहां पर इस वाली बात को मैं इरेज करता हूं और वापस से पहले वाले सवाल को बताने का प्रयास करता हूं। जैसे मेरा क्वेश्चन ये है कि sir four raise to the power two hundred divided by five आपको कैलकुलेट करना है सर इसमें रिमाइंडर। आपको इसमें जो कैलकुलेट करना है साहब वो क्या कैलकुलेट करना है, तो आप बोलेंगे सर रिमाइंडर। कैसे कैलकुलेट करिएगा ये समझने का प्रयास करते हैं हम लोग। सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है स्टेप वन, मैं आपको सारे स्टेप क्लियर करा दे रहा हूं। फर्स्ट स्टेप, पहले स्टेप में ये जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर का मतलब डिवाइजर, डिवाइजर का मतलब भाजक, भाजक का आप टॉसिएंट निकाल लीजिए। तो पहले स्टेप में आप करेंगे टॉसिएंट ऑफ फाइव। अब आप बताइए ये जो पांच है ये पांच कैसा नंबर है, तो आप बोलेंगे कि सर पांच एक प्राइम नंबर है, इसलिए जो पांच का टॉसिएंट होगा वो क्या होगा, चार होगा। आप बोलेंगे सर अब सेकंड स्टेप में क्या करूंगा, सर सेकंड वाले स्टेप में आपको क्या करना है समझिएगा। सेकंड वाले स्टेप में जो पावर है ना, इस पावर को टॉसिएंट से डिवाइड कर दीजिए। सेकंड वाले स्टेप में हम पावर को टॉसिएंट से डिवाइड करेंगे। सेकंड वाले स्टेप में पावर को टॉसिएंट से डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे, पावर को टॉसिएंट से हम डिवाइड करेंगे। तो बताइए ना भाई अब पावर क्या है, तो आप बोलेंगे पावर में सर 200 लिखा गया है, और टॉसिएंट कितना है, तो आप बोलेंगे सर 4 है। 50 टाइम्स डिवीजन होगा, यहाँ पर 200 आएगा, और बताइए रिमाइंडर क्या आ रहा है, तो आप बोलेंगे सर 0। अब इसके बाद बात शुरू हो जाएगी भाई साहब थर्ड स्टेप की। स्टेप थ्री क्या होगा, इसके बाद में आपका जो स्टेप थ्री होगा वो स्टेप थ्री क्या होगा समझिएगा। नंबर को लिख दीजिए, नंबर आपका कितना है, तो आप बोलेंगे सर नंबर है आपका फोर, और ये जो रिमाइंडर बच रहा है ये इसकी पावर में लिख दीजिए। ये जो रिमाइंडर बच रहा है ये रिमाइंडर को पावर में लिख दीजिए। और जब मैं बोलूंगा कि फोर की पावर जीरो क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर फोर पावर में जो जीरो आता है उसकी वैल्यू क्या होती है, वन। फोर पावर जीरो क्या, any number a raise to the power zero, a raise to the power zero always equal to how much, one, except, except अगर मैं बात करूं क्या, तो जो ए की वैल्यू है ये जीरो नहीं होनी चाहिए। Reason zero raise to the power zero भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म में आता है, इसे भी डिफाइंड नहीं किया गया है। हमने आपको क्या सिखाया कि सर कभी भी अगर इस टाइप का कोई भी सवाल आपके पेपर में आ जाता है <clears throat> और उसे सॉल्व करना है तो सॉल्व करने का प्रोसीजर ये कहता है कि सबसे पहला काम करिए, ये जो डिवाइजर है इस डिवाइजर का आप टॉसिएंट निकाल लीजिए। तो आप बोलेंगे कि सर जो दूसरा वाला क्वेश्चन मुझे अभी तक थोड़ा खतरनाक सा लग रहा था, इस वाले सवाल में मैंने क्या किया, ये जो 101 है, चेक करिए 101 कैसी संख्या है, आप बोलेंगे सर 101 is a prime number, अभाज्य संख्या है। सबसे पहले आप 101 का टॉसिएंट निकालिए, तो आप बोलेंगे सर इसका जो टॉसिएंट होगा वो क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर 100 होगा या 100 हो जाएगा। अब अगर आपको इसका टॉसिएंट मिल गया तो अब, अब फाइनल आप रिमाइंडर निकालने का कोशिश करिए। देखिए रिमाइंडर निकालने के लिए आपको क्या करना है, आप ऐसे बोलेंगे 2 है 2 लिख दीजिए, ये जो 100 है इससे पावर को डिवाइड करिए, ये जो 100 है इससे आप पावर को क्या करिए, डिवाइड करिए। ये तो बोला था टॉसिएंट से पावर को डिवाइड करना है। सर जब आप 100 से 100 को डिवाइड करेंगे तो 100 100 से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाता है, रिमाइंडर आपका क्या बचता है, तो आप बोलेंगे 0। और जब मैं पूछूंगा ये 2 रेज टू द पावर 0 क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर 2 रेज टू द पावर 0 की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। क्या आपको totient rule यूज करना समझ में आया? मैं उम्मीद करता हूं आप में से सभी लोगों को totient rule यूज करना समझ में आ गया होगा। बस दो स्टेप की बात बताई। पहला क्या, <clears throat> जो डिनोमिनेटर है उसका टॉसिएंट निकाल लीजिए और उस टॉसिएंट से नंबर के पावर को डिवाइड कर दीजिए, जो रिमाइंडर बचे उसको नंबर के पावर में उठा करके सॉल्व कर दीजिए। वैल्यू अगर डिवाइजर से छोटी आ रही है तो वही आपके सवाल का क्या हो जाएगा, तो आप बोलेंगे आंसर हो जाएगा। आइए कुछ सवालों की प्रैक्टिस हम लोग और करना शुरू करते हैं और उसके बाद समझते हैं कि चीज़ों को कैसे डील करना है। Let us suppose हमारे पास कुछ क्वेश्चंस आ गए। मेरे पास पहला सवाल ये आ गया कि two raise to the power, पहला क्वेश्चन मेरे पास ऐसे आ गया कि sir two raise to the power one zero three divided by 101, 2 raise to the power 103 divided by 101 आपसे कहता है कि सर फाइंड आउट रिमाइंडर, आपसे कहता है कि सर फाइंड आउट रिमाइंडर या शेषफल कैलकुलेट करिए कि इस कंडीशन में जो बनने वाला रिमाइंडर होगा वो क्या होगा। एक और क्वेश्चन लिखते हैं। Let us suppose मैंने लिख दिया ऐसे दूसरा, दूसरा क्वेश्चन 64 raise to the power 30 divided by 31, 64 raise to the power 30 divided by 31। और मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सर इस कंडीशन में जो आपका रिमाइंडर बच रहा है, रिमाइंडर का मतलब क्या होता है, शेषफल, जो शेषफल बच रहा है साहब वो शेषफल क्या होगा, what, what will be remainder under this condition, या इस स्थिति में बचने वाला <clears throat> शेषफल आपका क्या होगा।
एक और छोटा सा सवाल अभी लिखूंगा, पहले इन दोनों की बात कर लेता हूं। वीडियो को पॉज करके आप लोग एक बार इन दोनों सवालों को सॉल्व करने का प्रयास करिए। अब मैं आपसे यहां पर यह कहूंगा, सबसे पहले ये चेक करिए, ये जो 101 लिखा गया है 101, ये कैसा नंबर है साहब? तो आप बोलेंगे प्राइम नंबर है। आपसे अगर मैं बोलूंगा ये इकतीस, थर्टी वन कैसी संख्या है, आप बोलेंगे अभाज्य संख्या है सर, इसमें कोई डाउट थोड़ी है। तो पहला स्टेप आपका क्या कहता है कि सर ये जो 101 है इसका ट्वासिएंट निकाल लीजिए, और इसका जो ट्वासिएंट आ रहा होगा साहब वो क्या आएगा, 100। और बस इसके बाद में आपको फाइनल आंसर करना है। अगर आपको रिमाइंडर का कैलकुलेशन करना है तो ये दो लिख दीजिए, और ये जो ट्वासिएंट है ट्वासिएंट से 103 को डिवाइड करिए। 100 से 103 को डिवाइड करेंगे क्या शेषफल आएगा, 3। जिन बच्चों का बेसिक्स कमजोर है वो बिल्कुल परेशान ना हो, ये 103 को एज इट इज लिख दें और इस 103 को आप 100 से डिवाइड करिए, एक बार डिवीजन होगा, यहाँ पर 100 आएगा, घटाइएगा जब आप तो घटाने के बाद में आपको क्या मिल जाएगा, 3। मैंने यहाँ पर 3 लिख दिया। अब ये मत समझिएगा कि two raise to the power three का मतलब 6 होता है, ठीक है, ऐसा नहीं है भाई। Two raise to the power three का मतलब <coughs> दो में दो का मल्टीप्लिकेशन आपको 3 बार करना है, और जब आप 2 में 2 को 3 बार मल्टीप्लाई करते हैं तो ये जो वैल्यू है वो निकल करके आ जाती है कितनी, तो आप बोलेंगे सर 8। इसका मतलब अगर मैं बोलूं कि इस सवाल का जो आंसर बन रहा होगा वो आंसर क्या होगा, आप बोलेंगे answer for this question will be 8। अगर आपको यहाँ इसे सॉल्व करना है आप क्या बोलेंगे, आप कहेंगे कि सर ये जो 31 है ना, इस 31 का सबसे पहले मैं ट्वासिएंट निकालूंगा। 31 का जो ट्वासिएंट आ रहा है सर वो ट्वासिएंट आपको क्या मिलेगा, आप बोलेंगे 31 का ट्वासिएंट होगा आपका 30। बोलो क्लियर है क्या, आप बोलेंगे हाँ। अब मैंने नंबर को लिख दिया ऐसे 64, आपका दिल करे डिवाइड करके लिख लो, नहीं दिल करता है कोई बात नहीं, 64 लिख दिया और मैंने इस 30 से 30 को डिवाइड किया, हमने ट्वासिएंट से पावर को डिवाइड किया। भाई साहब अगर आप 30 से 30 को डिवाइड करेंगे ना तो एक बार डिवीजन होगा, रिमाइंडर 0 बच जाएगा, यहाँ पर 0 आएगा। ये मत गलती करिएगा कि 30 से 30 को डिवाइड करते हैं तो एक रिमाइंडर बचता है, नो, रिमाइंडर क्या होगा, आप बोलेंगे 0 होगा। कभी डाउट की स्थिति बने तो तुरंत आप बेसिक काम करके देख लीजिए। ये 30 है सर, इस 30 से 30 को डिवाइड करोगे 1 टाइम्स डिवीजन होगा, 30 में से 30 माइनस हो जाएगा, जो वैल्यू निकल करके आएगी वो वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, तो आप बोलेंगे सर 0। ये भी बेसिक कैलकुलेशन यूज किया हूँ और ये वाला पार्ट भी मैंने बेसिक कैलकुलेशन के लिए यूज कर रखा है। बोलो भाई बात क्लियर हुई क्या, आप बोलेंगे हाँ। तो सर जब मैं पूछूंगा 64 रेज टू द पावर 0 क्या होता है, आप बोलेंगे सर ये वैल्यू 1 होती है। किसी भी नंबर की पावर में 1 करोगे, 0 करोगे तो वो जो वैल्यू निकल करके आ जाएगी वो वैल्यू क्या निकल करके आ जाएगी, आप बोलेंगे सर 1। आइए दो और छोटे-छोटे सवालों की प्रैक्टिस करते हैं, फिर कुछ और बातें करेंगे। Let us suppose question arise हो जाता है आपके सामने 38 रेज टू द पावर 102।
क्वेश्चन अराइज होता है 38 raise to the power 102 divided by 103, और आपसे कहा जाता है कि सर कैलकुलेट करिए यहां पर जो रिमाइंडर बच रहा है या जो शेषफल बच रहा है वो रिमाइंडर क्या होगा। What will be remainder under this condition, या इस स्थिति में जो बनने वाला शेषफल है वो क्या होगा। एक छोटा सा और सवाल, क्वेश्चन आपसे ऐसे कहता है कि 3 raise to the power 21 divided by 5, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि सर इस कंडीशन में बनने वाला जो रिमाइंडर है या जो शेषफल है वो शेषफल क्या होगा, what will be remainder under this condition, तो आप क्या रिप्लाई करेंगे। इस वाली बात को लेकर के आपको क्या करना है, जवाब देना है। आइए थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं हम लोग। सबसे <clears throat> पहला काम आपका ये होगा, ये जो आप 103 देख रहे हैं ना, इस 103 का क्या करिए, टॉसिएंट। अब आप कहिएगा सर 103 कैसा नंबर है, 103 is a prime number, अभाज्य संख्या है। और सर अगर ये अभाज्य संख्या है तो इसका टॉसिएंट एक कम कर दीजिए, कितना आएगा, तो आप बोलेंगे 102 आएगा। फाइनल जब आप कैलकुलेट करना चाहते हैं इस कंडीशन में बनने वाले रिमाइंडर या शेषफल की, तो आप बोलेंगे सर ये 38 है, 38 तो मैंने लिख दिया और मैंने 102 से डिवाइड किया 102 को। जब आप 102 से 102 को डिवाइड करते हैं तो एक बार डिवीजन होता है और जो शेषफल आता है वो शेषफल क्या आता है, शून्य आता है। और जब 38 की पावर 0 कोई पूछेगा क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर ये वैल्यू आपकी निकल करके 1 आ जाएगी। बताओ कि आप सभी लोगों को क्लियर हो रहा है? आप बोलेंगे बिल्कुल सर। तो अभी इस टाइप के सवाल अगर आपको पेपर में देखेंगे तो घबराओगे क्या? आप बोलेंगे नहीं। पॉज कर दीजिएगा वीडियो और इसे सॉल्व करने का कोशिश करिए और अपने आप से आंसर निकालिए, देखिए आपका क्या आंसर आ रहा है। उसके बाद दोबारा से प्ले करिए वीडियो को और चेक करिए कि जो आपने आंसर किया है वो ठीक है या गलत है। बताइए पहले स्टेप में आप क्या करने वाले हैं साहब? पहले स्टेप में सर आप 5 का टॉसिएंट निकालने वाले हैं। 90% से ज़्यादा जो पावर रिमाइंडर वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें जो डिवाइजर आपको मिलता है सर वो एक प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या मिलता है। तो सबसे पहला काम हमने किया, 5 का हमने टॉसिएंट निकाला, तो 5 का टॉसिएंट कितना आ जाता है, 4। और अगर 5 का टॉसिएंट 4 आता है, यहाँ पर आपको रिमाइंडर कैलकुलेट करना है, तो सर आप इस 3 को एज इट इज लिख दीजिए और इस वाले टॉसिएंट से डिवाइड करिए आप पावर को। बताओ भाई साहब, अगर आपने 21 को 4 से डिवाइड किया, अगर आपने 21 को 4 से डिवाइड किया, तो आप बोलेंगे 4 5 जा 20, 4 पंजे 20, रिमाइंडर कितना बच रहा है, 1। यहां पर मैंने ऐसे लिख दिया 3 रेज टू द पावर 1, और ये जो 3 रेज टू द पावर 1 है ये वैल्यू क्या निकल करके आ गई, तो आप बोलेंगे सर ये 3 निकल करके आ गई। तो अभी मैं आपसे क्या कहना चाह रहा था, यहाँ पर नॉर्मल गलती मत करिएगा, ये जो 21 है इस 21 को आप 4 से डिवाइड कर दीजिए। 4 से डिवाइड करेंगे 5 बार डिवीजन होगा, यहाँ पर 20 आएगा। 21 में से 20 को जब आप माइनस करिएगा तो जो वैल्यू निकल करके आएगी साहब वो क्या निकल के आएगी, 1। और ये जो रिमाइंडर 1 आ रहा है इसी रिमाइंडर को मैं किस में रखता हूं, ये जो रिमाइंडर आ रहा है सर इसी रिमाइंडर को हम पावर में रख देते हैं। और 3 रेज टू द पावर 1 की जो वैल्यू होती है वो कितनी हो जाती है, 3। उम्मीद करता हूं कि अगर कभी भी ये वाली कंडीशन आपके सामने पेपर में अराइज हो रही है कि a raise to the power x divided by t type के प्रॉब्लम बन रहे हैं और आप उनको सॉल्व करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल totient rule का यूज करके इस टाइप के सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। <clears throat> मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, इस totient rule को यूज करने में कैंसलेशन रूल भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जब कभी हम लोग अपने क्लासरूम प्रोग्राम के साथ में जुड़े होंगे तो डिटेल एनालिसिस करेंगे, इसमें कई टाइप के सवाल बनते हैं, उन सब पर चर्चा करेंगे, कैंसलेशन रूल की बात करेंगे, लास्ट टू डिजिट से बने हुए नंबर की बात करेंगे, वो सारी चर्चाएं हमारी आपकी होंगी। लेकिन अब इसके बाद में रिमाइंडर के कुछ और सवालों के ऊपर चर्चा कर लेते हैं जहां पर कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट काम करता है। आइए एक छोटा सा सवाल लिखते हैं, क्वेश्चन, और उसको जानने का कोशिश करते हैं। क्वेश्चन आपका ये है sir, 10 raise to the power 1, question है आपका 10 raise to the power 1 plus 10 raise to the power 2 plus 10 raise to the power 3 plus 10 raise to the power 4 और plus and so on plus 10 raise to the power 100। आपसे कहता है कि साहब इसको आप 6 से डिवाइड कर दीजिए और 6 से डिवाइड करने के बाद में कैलकुलेट करिए कि 6 से डिवाइड करने के बाद में जो रिमाइंडर आता है या जो शेषफल आता है वो शेषफल क्या आता है। <coughs> What will be remainder in this condition, इस स्थिति में जो बचने वाला शेषफल होगा वो क्या होगा, आपको इसके बारे में डिस्कशन करना है या चर्चा करना है। अब यहां पर एक नॉर्मल बेसिक, बेसिक समझाने का प्रयास कर रहा हूं, बेसिक्स देखिएगा, एक नॉर्मल बेसिक्स की बात कर रहा हूं, बेसिक्स देखिएगा। <clears throat> सर ये जो 10 पावर 1 है ना, ये जो 10 पावर 1 है, अगर इसको मैं 6 से डिवाइड करूं और आपसे पूछूं कि बताओ यार ये 10 पावर 1 को अगर 6 से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर शेषफल क्या आता है, तो आप बोलेंगे सर यहां पर जो रिमाइंडर आता है वो 4 आता है। मान लीजिए मैंने ऐसे लिख दिया 10 रेज टू द पावर 2 और मैं आपसे कहूं इसको 6 से डिवाइड करिए और बताइए जो रिमाइंडर है वो क्या आएगा, तो आप बोलेंगे सर रिमाइंडर 4 आएगा। 10 रेज टू द पावर 2 क्या होता है बताओ, ऐसे देखो 10 रेज टू द पावर 2 का मतलब 10 इंटू 10 दैट इज 100। इस 100 को 6 से डिवाइड करना है। कोई पूछ रहा है रिमाइंडर क्या होगा, तकलीफ मत लीजिए, नॉर्मल 6 से आप 100 को डिवाइड कर दीजिए। और एक छोटी सी बात बताएं, CSAT का पेपर सॉल्व करते समय आपके पास बहुत समय होता है। समस्या ये होती है कि आपको चीज़ें पता नहीं होती हैं और चीज़ें ना पता होने के चक्कर में कहीं ना कहीं से आप एक बहुत बड़े प्रॉब्लम के शिकार हो जाते हैं। इसलिए बिल्कुल परेशान मत होइए, सबसे पहले चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग एक बार बनाइए, समझ आपकी डेवलप हो गई, उसके बाद टॉपिक को डील करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। इसको मैंने 16 टाइम्स डिवाइड किया, 16 छक्का छियानवे, माइनस करिएगा तो रिमाइंडर जो आपका बचेगा, और रिमाइंडर क्या बचेगा, 4 बचेगा। तो आप बोलेंगे कि सर यहाँ भी रिमाइंडर 4 होगा। ऐसे अगर मैं आपसे बोलूं कि सर ये 10 रेज टू द पावर 3 है, सर अगर आप इसको 6 से डिवाइड करिएगा तो 6 से डिवाइड करने के बाद में रिमाइंडर क्या मिलेगा, तो आप बोलेंगे 4 मिलेगा। आप 1000 को 6 से डिवाइड करके चेक कर लीजिए तो आप बोलेंगे हाँ सर बिल्कुल रिमाइंडर यहाँ क्या मिल रहा है, 4 मिल रहा है। तो <clears throat> 10 की कोई भी पावर जब आप लिख रहे हैं, चाहे वो पावर ऑड नंबर है या वो पावर इवन नंबर है, रिमाइंडर जो आपको मिल रहा है बेसिकली वो हमेशा क्या मिल रहा है, 4। तो हम बढ़ते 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 एक रूल लिख सकते हैं कि सर कभी भी अगर 10 रेज टू द पावर एक्स को 6 से डिवाइड किया जाए तो 10 रेज टू द पावर एक्स को 6 से डिवाइड करने के बाद में जो रिमाइंडर आता है बच करके, वो रिमाइंडर कितना आ जाता है, तो आप बोलेंगे सर 4 आ जाता है। ये मैंने यहाँ पर आपके सामने एक बेसिक्स लिख दिया। अब इसी बेसिक्स को यहाँ पर यूज कर रहा हूँ और आपको सॉल्व करके आपका सवाल दिखा दे रहा हूँ। पहले वाले स्टेप में जो रिमाइंडर बचेगा वो कितना बचेगा, तो आप बोलेंगे सर 4 बचेगा। फिर अगले वाले में 4, अगले वाले में 4 एंड सो ऑन, 4 4 बचता जाएगा। और ये कितनी बार बचेगा भाई साहब, तो आप बोलेंगे सर ये 100 टाइम्स, 100 बार बचेगा। और हमें इसको डिवाइड करना होगा किससे, तो आप बोलेंगे 6 से। अब आप ही बताओ ना, 4 में 4 का एडिशन अगर आपने 100 टाइम्स किया है तो ये क्या बन गया, <clears throat> तो आप बोलेंगे सर ये 4 इंटू हंड्रेड बन गया। और इसको किससे डिवाइड करना है, तो आप बोलेंगे 6 से डिवाइड करना है। ये वैल्यू कितनी आ गई, 400। इस 400 को 6 से डिवाइड करके क्या कैलकुलेट करना है, तो आप बोलेंगे रिमाइंडर। थोड़ी सी भी अगर दिक्कत महसूस हो रही है तो बस एक नॉर्मल सा काम कर लीजिए। ये 400 है, इस 400 को आप 6 से डिवाइड करिए, छः छः कितना हो गया, तो आप बोलेंगे 36, माइनस करिए कितना बचा 4, 40। छः छः कितना हो गया आपका 36, और 40 में से 36 को माइनस करिएगा तो कितना बच जाएगा, तो आप बोलेंगे 4। इसका मतलब इस कंडीशन में जो आपका रिमाइंडर बच रहा है सर, वो रिमाइंडर आपका कितना बच रहा है, 4। तो remainder under this condition will be equal to how much, 4। और ये 4 आपके सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> seven, eleven, thirteen, thirty seven इनके डिविजिबिलिटी पर भी सवाल पूछना शुरू कर दिया। अगर आपने 2023 2023 UPSC CSE CSAT के पेपर का एनालिसिस किया होगा तो आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि नहीं, पेपर के पैटर्न में remainder theorem का वेटेज बढ़ा करके वो चीज़ों को और भी पूछना शुरू किया। और अगर और भी पूछना शुरू किया तो आइए एक प्रीवियस ईयर का ही 2023 का क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करता हूं और कुछ बेसिक बातें आपको मैंने बताने का प्रयास किया और वो बताता हूं। देखिएगा, क्वेश्चन ऐसे लिख दिया जाता है आपके सामने, कहा जाता है कि साहब अगर कभी ऐसा हो क्वेश्चन एन एन कोई एक नंबर हो और ये लिखा गया हो nine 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 and so on up to nine nine, कितनी बार, तो आप बोलेंगे 99 टाइम्स, 99 बार लिखा गया ये 99 टाइम्स, 99 बार लिखा गया। और आपसे कहा जाता है कि सर ये जो n है अगर इस n को 13 से डिवाइड कर दिया जाए तो n को 13 से डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर मिलता है या जो शेषफल आता है वो शेषफल क्या आता है। अगर इस n को 13 से डिवाइड किया जाए तो इस n को 13 से डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर आएगा या जो शेषफल आएगा वो शेषफल क्या आएगा, आपको इसके बारे में डिस्कशन करना है या चर्चा करना है। मैं आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझा देता हूं, एक बेसिक कॉन्सेप्ट बता देता हूं, डिस्कस करेंगे हम लोग इसको क्लासरूम में प्रॉपर तरीके से। एक बेसिक कॉन्सेप्ट सुन लीजिएगा। बेसिक कॉन्सेप्ट ये कहता है साहब, अगर कभी भी कोई नंबर n इस टाइप का हो, अगर कभी भी कोई नंबर n इस टाइप का हो जिसमें A B C A B C type से लिखा गया हो, A B C A B C, मतलब कोई तीन डिजिट है और वही तीन डिजिट फिर रिपीट कर गया, again A B C A B C A B C A B C, ऐसा पैटर्न अगर कहीं बन रहा है, इस तरीके का कोई पैटर्न अगर बन रहा है, पैटर्न अगर बन रहा है, तो इस टाइप के जितने नंबर होते हैं ना वो एग्जैक्टली डिवाइड होते हैं, एग्जैक्टली डिवाइड हो जाते हैं, एग्जैक्टली डिवाइड हो जाते हैं। कौन कौन से नंबर से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाते हैं, कौन कौन से नंबर से साहब? तो आप बोलेंगे सर ये 7 से कैंसिल होता है, 11 से कैंसिल होता है और 13 से। 7, 11 और 13 से ये नंबर एग्जैक्टली डिवाइड हो जाते हैं या कैंसिल आउट हो जाते हैं। आप बोलेंगे क्या सर इस बात की चर्चा नहीं करोगे कि आखिरकार ये ऐसा क्यों होता है? बिल्कुल करूंगा। जब कभी भी मैं आपके पास वीडियो लेकर के आऊंगा या क्लासरूम प्रोग्राम में आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो एक चैप्टर बनेगा place value and face value. एक चैप्टर नंबर सिस्टम में ही बनेगा place value and face value, जिसको हम लोग बोलते हैं प्लेस वैल्यू का मतलब होता है स्थानीय मान प्लेस वैल्यू का मतलब होता है स्थानीय मान, और ये जो फेस वैल्यू मैंने लिखा हुआ है, फेस वैल्यू का मतलब होता है जातीय मान या वास्तविक मान। जातीय मान या इसको हम लोग बोलते हैं वास्तविक मान। ये वाला चैप्टर डिस्कस करूंगा, वहां पर ये बात डिटेल में आकर के आपके साथ में चर्चा करूंगा। अच्छा, अब इस वाले सवाल पर आ जाइए अपने समय को बिना बर्बाद किए हुए। तो आप बोलेंगे कि सर देखो 999 फिर 999, छह बार अगर मैंने 999 लिखा और उसको मैंने 13 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर जीरो। सर सिक्स टाइम पे जीरो हो गया। देखो ये 999 सोल्यूशन की बात कर रहा हूं सर, ये 9 9 9 और फिर 9 9 9, तीन बार मैंने लिखा फिर तीन बार रिपीट किया। अगर इसको मैं डिवाइड करता हूं किससे, 13 से, रिमाइंडर क्या मिलेगा सर? आप बोलेंगे जीरो। सर ये 9 9 9 एंड सो ऑन, अगर ये 12 टाइम्स है, अगर ये 12 बार आ रहा है और इसको 13 से डिवाइड किया जाए तो 13 से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर क्या मिलेगा? जीरो। मतलब 6 पर रिमाइंडर जीरो मिल जाएगा, 12 बार पर रिमाइंडर जीरो मिल जाएगा एंड सो ऑन। ऐसे बढ़ते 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 अगर ये, ये जो मैंने ऐसे 9 9 9 एंड सो ऑन इसको 96 टाइम्स लिखूंगा, 16 छक्का छियानवे होता है। और भाई साहब इसको मैं डिवाइड अगर 13 से कर दूंगा, 13 से, बोलिए रिमाइंडर आपको क्या मिलेगा? <coughs> आप बोलेंगे कि सर इस कंडीशन में जो शेषफल मिलेगा या रिमाइंडर मिलेगा वो जीरो मिलेगा। मतलब अगर आप बढ़ते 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 चलेंगे तो 96 टाइम्स तक तो रिमाइंडर आपको जीरो मिल जाएगा। अब जो रिमेनिंग बचेगा वो कितनी बार नाइन बच जाएगा? तो आप बोलेंगे सर ये तीन टाइम्स बच जाएगा, क्योंकि छियानवे और तीन क्या होता है, निन्यानवे। और इसे मुझे डिवाइड करना है किससे, तो आप बोलेंगे सर तेरह से। तेरह से ते कितना हो गया, तो आप बोलेंगे इक्यानवे। निन्यानवे में से इक्यानवे को माइनस करिएगा सर तो क्या बचेगा, आठ। यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, नवासी। तेरह छह कितना हुआ, तो आप बोलेंगे अठहत्तर। और जब आप नौ में से आठ को माइनस करिएगा एक, आठ में से सात को माइनस करिएगा एक, इसका मतलब जो आपके सवाल का आंसर बन रहा होगा साहब वो आपके सवाल का आंसर हो जाएगा कितना, इलेवन। बोलो भाई बात क्लियर हुई आपको क्या? तो एक पैटर्न था, इस पैटर्न को कहां से डील किया जाएगा? <clears throat> मैंने आपसे कहा कि नंबर सिस्टम में एक चैप्टर हम लोग करेंगे, स्थानीय मान और वास्तविक मान या जातीय मान, उस पर मैं चर्चा करूंगा और डिटेल में चर्चा करूंगा। वहां पर आप बनाना सीख जाओगे कि ये पैटर्न आखिरकार बनता कैसे है। अब अभी तक मैंने आपके साथ में बात करी, आगे मैं दो क्वेश्चन आपके लिए दे रहा हूं और मैं उम्मीद करूंगा इन दोनों सवालों का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देंगे। आप एक बार देखिए वो दोनों क्वेश्चन क्या हैं। अगली स्लाइड में आपके लिए मैं दो प्रैक्टिस क्वेश्चन दे रहा हूं, इनके आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में करिएगा।
प्रैक्टिस क्वेश्चन, दो प्रैक्टिस क्वेश्चन मैं आपके लिए लिखता हूं, इनके आंसर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। <clears throat> पहला क्वेश्चन है आपका, first question, 1 raise to the power 93 plus 2 raise to the power 93 plus 3 raise to the power 93 plus and so on plus and so on plus 89 raise to the power 93, 89 raise to the power 93। और आपसे कहता है कि सर आप इसको 90 से डिवाइड करिए और 90 से डिवाइड करने के बाद कैलकुलेट करिए कि यहाँ पर जो रिमाइंडर आएगा, यहाँ पर जो आपका रिमाइंडर आएगा वो रिमाइंडर क्या आएगा। दूसरा <clears throat> सेकंड एक और question, n is equal to आपको ऐसे दे दिया गया 7 plus 77 plus 3 times 7 plus and so on plus 7 7 7 and so on up to 100 times, 7 7 7 and so on up to 100 times. कहा जाता है कि सर ये जो n है ना, इस n को अगर 8 से डिवाइड किया जाए तो इस n को 8 से डिवाइड करने के बाद में जो रिमाइंडर आएगा या जो शेषफल आएगा वो शेषफल क्या आएगा। What will be remainder when this n divided by 8, या ये जो n है अगर इसको मैं 8 से डिवाइड करूंगा या 8 से भाग दूंगा तो जो शेषफल बनने वाला है वो शेषफल क्या होगा। अगर आप वीडियो में हमारे साथ शुरू से लेकर के आखिरी तक बने थे और आपको चीज़ें समझ में आई तो आप इन दोनों सवालों को सॉल्व करने का प्रयास करिए और अगर आपसे आंसर हो जाते हैं तो आप इसको हमारे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आपसे सॉल्व नहीं होते हैं तो आप उसको ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं अगली वीडियो में इन सवालों के सॉल्यूशंस को आपके साथ में डिस्कस करूंगा। आज की क्लास इतनी ही रही, हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नंबर सिस्टम का कोई और टॉपिक आपके साथ में डिस्कस करने का प्रयास करूंगा। तब तक के लिए आप सभी लोगों को all the best, thank you, good night.